तो आपके आपकी रिवाइस को एक्सेप किया तो उसकी उसका रिजल्ट आपके सामने ऐसा चैक आउट की फॉर्म में वह आपको शो कर रहा होता है कि आप लोग आगे फरदर परसीट कर सकते हैं इसी कि मैंने और एक आपके सामने ओपिन करके रखी थी तो आपको दिखा देता हूं तरह यह देखें यह सर्वर और चुछे वह सर्वर का का काम है और रिक्वेस्स की स्थरीए जाती है वह सर्वर वह सारे चीज़ें के तौर पर बताई गई है यहांपर क्या एक क्लाइंट चाहिए तो आप क्या करेंगे लाने वाला जो रिक्वेस्स करेंगे कोई हो सकता है उससे रिक्वेस्स की जाएगी कि यह चीज मुझे चाहिए औरसूर जाएगा सरवर जाने के बाद उस चीज़को डेटा जो वह असल में क्या कि लाते हैं 2008 का काम करता है एक की सो जैसे यहां पर आपको इए कि यह देटाबेस जो कि आपकी शौप है यह अगर आम वैप की दुनिया में देखें तो हमारे पास क्या होता है माइस क्यों करता है अगर हम लोकल सिस्टम पर काम कर रहे हैं तो हमारा जो ZAMP है ZAMP के अंदर MySQL यह चार्ट है वह यह काम कर रहा होता है किसी जो भी डेटा आप लोग अपने आपस स्टोर करने का डेटावेस का काम कर रहा होता है जैसे यह एक वेहर आउस एक काम कर रहा है अपने पास डेटा स्टोर किया हुआ है अब MySQL समझ ले इसको पर यहां पर इस की इसके अंदर आप ले सकते हैं आप आज इसमें आपका काम ये करेगा कि जो भी रिक्वेस्ट बेजी जा रही होगी इसको Freeman Toys जो आपको सेव करनेगा डेटा स्टोर करने काम यहांसरल करता है तो इसको तरह में फीस यहीं यह तो इस पर पड़के मिदा इसतो यधिया डेटा यूज टॉर एंट टेटा क्या होता है आपका पूरा पूरा था आपने क्या डाली आप को आप लोग इस्टेंग्राम आप लोग करते होंगा आप लोग की सारा डेटा जो को आपने जो को स्टोर हो रही होती है इन आपके पोस्ट के रियेट कि हैं वह भी आपके बीड हो गया कुछ भी तो बहुत रेर केस होता कुछ बाग आ जाए तो हो जाता है वनना इस टोर होती है चीज़ा आपकी वैंड यू लॉग इंटू मैस्क्यल जैक यह रिंचाज वैं यू पोस्ट एन अपडेट इंट्र दे रहे थे तो आप लोगों समझ में आगे होगा आप आच्छे का और मैस्क्यल का काम क्या है एक और एक्जेम्बल भी थी मैंने इसकी ओपिन करी भी थी वह मैं आपको दिखा देता हूं यह आपका वैप सर्वर होता है अगर आप लाए टोस्टिंग ले रहें तो अभी ह सर्वर काम क्या है को किसी इसी में आपका डुमेन नेम होता है जो भी आप साइट का नाम रखेंगे वह यहीं पर सेव होता है और आपका जो जो आपकी वेप्साइड है वो डिफरेंट जो है वह ब्राउजर को उपन होती है तो वह कॉल होती है वहां से ऑनलाइन यूजर जो है वो इसको कॉल करते हैं कॉल करने के बाद उसको को अपने पास रिसीव कर लेता है और माइस क्यों से श्टोर किया और डेटा हो तो रिक्वेर्स की करता है वह आपको लाके सामने दिखा देता है यहीं चीज़ में देखेंगे वेबसाइट पर जब भी नया लाख करते हैं तो उसको अभी फिलाल मैं इसको पर चुके अब हम देखेंगे किस तरीके से हम जो हो जैम और वड़्पेस को किस तरीके से अपने लोगल सिस्टम पर इंस्टाल करें तो इसको मैं केंसिल कर देता हूं उसके बाद जो हम स्क्रीन की दर्फ चलते हैं मेरी स्क्रीन आप लोगों को भॉप के शोव दी होगी तो यहां पर आप लोगों ने क्या करना है अच्छा एक तो यह चीज यह कि मैंने आप लोगों को मैं आप लोगों की जो आपको मैंने यहां पर उल्रेडि जो है पुट कर दी हैं आप लोगों यहां से भी इसको इस टॉल कर सकती है अब आप लोगोंने क्या करना एक शैंड को बच्चे यहां से करने कर लें अगर इस श्विजी को उने में तो खैध नहीं आएक कुछ выпол inm आप लोगोंने क्या करना है जाके डूबल पहागे सर्च करना है डाउनलोड लिखेंगे तो यह आपके सामने आपचे फ्रेंड्स की ऑफिचल अपसाइड है यह जाएट यहांसे आप डाउनलोड कर सकते हैं इसको अपने के बाद यह आपको डिफरेंट वर्जन के लिए जो लोग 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 कर लेंगे सबसे लेटेस वर्जन वह वह यह वाला है तो आप इसको अगर आप लोगों के पास यह ना चल रहा हो असल में होता यह जब भी आप डाउनलोड जैम डाउनलोड करते हैं इसके अपनी ऑफिशल साइट से तो यह थोड़ा सा इसारी चीज़ें आपको बता रहा हूं कि यह आपको कहां से मिलेंगी पहले पहली बात तो यह आप लोग का जो गृूप है उसके अंदर आप डिस्क्रिप्शन में आगे देखें आपको यह वाली ड्राइफ का लिंक मिलेगा सब्सक्राइब का लिंक मिलेगा यह इस तरीव और इसी तरहीगे से आपके पास यहां पर वर्टपेस्स मैंने आपको यहां पर प्रॉड़ाइट कर दिया तो आप लोग यह अपने पास वाट्सप से वाट्सप की डिस्क्रिप्शन जो आपके गुरूप की डिस्क्रिप्शन है वहाँ से ड्राइब लिंक को किलिक करें डाउनलोड डाउनलोड कर सकते हैं विंडोस के सिस्टम पर आगर आप डाउनलोड करेंगे अच्छा तो आप लोग ने डाउनलोड करना वह आपने यह वाला करना लेटेस बर्जन आपके बास नजर आ रहा है तो यह आप लोग डाउनलोड कर लिए अगर ना चले तो अच्छा यह पहली प्रियोरिटी आपकी यह होगी कि आप यहां से डाउनलोड करें और वह आप पास चल जा तो बहुत अच्छी वात है उसका रीजन क्या है उसका रीज लोने में बहुत काफी टाइम लेता है तो इसके लिए मैं आपको यह द्राइव पर देदिया है वहां से डाउनलोड करने में आप जल्दी जब डाउनलोड कर ले ऐसा कोई यह प्रोब्लम नहीं है यहां से भी डाउनलोड हो जाता है बस यह थोड़ा सा टाइम लगता है रटम्रेश सब्सक्राइब द्रक्राइब तो यह बहुत सिंपल है और आपने इसको कन्टीनिव करना उसके लिए अब गश्यर्ट में अभी स्ट्रोल्ड में तो इसलिए जब भी जब पूरा प्लेट स्ट्राइब प्रिएल लेंगे तो आपने एस तरह के निए वहां जाके आप लोगोंने क्या करना है वह हम आगे देखेंगे सही तो कोई मसला आ रहा हो किसी को जैंब इस्टॉल करने में तो मैं आपको एक वीडियो रिकमेंड कर दूंगा आप लोग उसको से देखके कम्प्लीट वह स्टॉलेशन कर सकते हैं अच्छा जी तो आगे चलते हैं यह दांलोड होगी है आप जाके लिखेंगे गूगल पे अच्छा वॉड्प्रेस का भी वह को बताया कि वह पिलिव्ट्प्रेस की फाइल भी आपके लिखने हैं अगर ना चले तो आप क्या करेंगे सभिषेंगे यह घ्लो ट्रवर्ट्रेस डाउनलोट्स लिखेंगे तो आपके बास यकी खिले संफील करने के बाद है अपने मैखसिंक्पन सब्सक्राण publi व्यां आपने रहे grateं क्रूम में तो डाउनलोड करने के बाद आगे क्या अब है असल काम वह चीज आप गहुर से देखिए जो मैं आपको चीज बताऊंगा आपने कर लिया जहीं डाउनलोड करने के बाद मैं आपको एक जैम्पल के दिखा भी देता हूं बड़ मेरे पास चलेगा नहीं तो इसलि अगर मैं इसको ओपिन कर लेता हूं ओपिन फाइल लुकेशन तो यह तरीके आपके पास शो हो जागा जैम कहा रहा है यह आपके पास आगया आप इसको डबल किलिक करें डबल किलिक करने के बाद यार को इस तरह की स्क्रीन चाहिए मिरे पाद पहले से अवेले तो आपने से ठाल होता है से शेटराइम्म स्टॉल कर लिया अपने जैम को स्टॉल करने के बाद आप ने क्या करना है आपने जाना है इस तरीप में इसप goats Owen यहां पर आगे इस तरीके से यहां पर आएं वायेंगे आपके बाद इस तरीके से इहां पर ऐसे बदों करने के बाद एच्टी डॉसीस के नाम से फोल्डर होगा इसको ओपिन करें ओपिन करने के पाद जो वर्टप्रेस की फाइल थी उसको कॉपी करके यहां पर आपने पेस करना है पर्स करें यह फाइल जो है मिरे पास यहां पर नहीं है और डाउनलोड में यहां पर कंट्रोल भी कर देता हूं कि यहां पर सम Debug एक बंदफिल्द के अबनाना है अपनी वेबसाइट का फूल्डर वो कैसे बनेगा उसके लिए मैं आपको भी बदाता हूं यह वर्ट्पेस की जो फाइल आपके पास आई है इसको आप करें राइट किलिक करेंगे तो यह आपकी जिफ फाइल जो हो रही है एक फोल्डर बन जाएगा यह जैसे एक बताता हूं आप लोगोंने क्या करना है क्लिक करें तू Mars पूल्डर आपके सामने युए हुआ है यहाए फोल्डर वर्ट्पेस के नाम सी आपके अउने इक फोल्डर क्रिएट होगा जब हिय प्रेट हें तो आपने क्या करना है इस Surround किलिक करके राइट इस फोल्डर पर किलिक किया किलिक करके राइट किलिक करके री नेम कर दें इसको रिनेम करना है क्या नाम रखना है आपने इसका नाम वो रखना है जो कि आपको अपनी वेबसाइट का नाम रखना हो सही है लाइक मैं आप लोग का बैच 62 है तो मैं इसका वेच नहीं दालना फिलाल सिंपली आपने नाम रखना है जो भी अगर आपने कोई नंबर डालना हूं नंबर डालें आपि नाभी डालें सिर्फ बैच लिख दें या विर आपकी जो भी ऑफ साइट अपने नाम से बना रहें किसी भी रेस्टोरेंट कीए कुछ भी बनाना च चाहिए और कोई समय इस पेस्स नहीं होने चाहिए मैं इसका नाम रख रहा हूं बेश रिए नाम कर लूँगा क्या कोपी कापी करके मैं कर दूँगा बहार क्लिक मैंने और किलिक कर लोकल होस्ट लोकल लोस्ट अच्छा एक चीज और वदाना मैं आपको भूल जा कि जब आप वड़्टेस के फोल्डर को एक्स्ट्रेक कर लेंगे यह सारी चीज़ आप कर लेंगे उसके बाद आप लोगों ने जांब जांब आपने लाजमी करना है जब आप यह पूरा प्र लिखेंगे तो आपके बाद इस तरीके से लिखाएगा जैम कंट्रोल पैनल तो इसको आप यहां से ओपिन करें यह आपके बाद इस तरीके से आ रहा होगा कुछ भी ऑन नहीं होगा आपने अपाचे को स्टार्ट करना है क्योंकि हमारे काम का है यह सर्वर पर एच्पी माइडमिन लोकलोज लेश लिखेंग लिखने के बाद यह लिख दिया अब दबारा से एक दफार प्रॉसेस को दुबारा बता रहा हूं दियान से सुनीगा ठीक है क्या करना है सबसे पहले जैम इस्टॉल कर लिए जैम करने के पाद आपके पास जिप फॉलडर म एक एक पैस के नाम से लिखाए चाय लोगों ने क्या कर दिया इसको इस कि तरफ आगा इसकी तरफ आने के वाप निकल लिका लोकल हो स्लेश पीछ पी माय इडमीन अच्छा अगर आपको जहां उपन नहीं होगा अगर आपके आपके पास लाजबी ओपन करना है तो यह आपके सामने प्लिक करता हूं लोका लोकल ऊसलेश प्याश पीमाय डुमिन त यहां पर आ के आपने क्लिक करना से इस पर क्लिक करें यहां पर आकर डेटावेस नेम जो है आपने क्या रखना है जो कि आपने वह में क्रेसट करेंज देटास की है दिधि अब आप के सामने इस तरिए से यह डेटावेस आपका निज्ट फिन करने ऑ phenomenon करने के बाद जाके लिखनेन लुकल होस्ट इस लोकल होस्ट अब आप लिखेंगे लोगा लोगा लोज सिलेश अपनी वेफसाइट का नाम जो भी मेरा नाम ता मैंने कौपी किया हूँ तो मैं इसको पेस्ट करके इंटर के किलिक करें किलिदे करने के बाद एक डिस्करिण आपके सामने आगी आपने यापूलेंटर करना है यह किलिक क्रेंग करने के दakt क्वाइट की कॉपी पेस्ट कर दूँगा जो मेरे पास कॉपी हुआ है उसी को मैं पेस्ट कर दूँगा यूजर नेम में आपने क्या रखना यहां पर सब्सक्राइब की फीड को एंप चोड़ दें बागी किसी चीज को भी छेड़ना नहीं और सब्मिट बेटन पर किलिक कर तो इस तरी की स्क्रीन आदी नहीं है दुबारा करता हूं मैं अगर ट्राइगें डव्यू पी लोकल होस्त यह हो गया रूट ठीक है मेरे पास यह कुछ इशू कर रहा है मेरे पास तो मैं इसको देख के कर देता हूं अच्छा दो मिनिट ओल करी कैबलों मैं लौक मैं कंटीणिव तो यहां पर रूट मेरे पास चलने रहा कुछ रूट की जो फोल्डर करने कुछ इस्व घ्रकटां के अदू करें शेमिन अच्शू है झाल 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 तो तो पर यहांपर यहांपर लिख ले गिलें झाल कि अब लोगों शो रहे हैं तो मैं आप लोग का तरत रहता है जैम में कुछ इशू आया है तो इसकी वैसे जह वो आप लोगो के सामने स्क्राइब करना है जब आप डाउनलोड कर लेंगे डाउनलोड करने कि आपके सामने स्क्राइब इसक्राइब को एक बच्चा भी कंफर्म करते हैं की सामने कुछ तरफी इस तरी की स्क्राइब करना है तो आप के सामने स्क्राइब तो आपने इसको क्या करना है या तो उस वक्त शटार्ट कर लें आप स्टार्ट करें इसको छोर देंक मतलगे रहीकि आप predators करने कि वह प्रक्रेस करने को रहें है वह लोगोндे को इसने एक व्योगों मेगा इसका आप लोगों ने डेटाबेस नेम यहां पर जो भी आप पेस कर देंगे अपना नाम करने के बाद लोकल अपनी एपसाइड का नाम लिखेंगे और आपके सामने कुछ इस तरह की स्क्रीन शो होगी जैसी कि मैं आपको दिखा रहा था यह आपको यहां पर भी दिखाई गई है करेंगे करेंगे यहां पर भी बटन करेंगे करने के बाद आके सामने इस तरह की स्क्रीन शो होगी जो कि हमारे पास भी यहांपर कोच इशू आ रहा था तो आप लोगोंने डेटाबेस नेम क्या रखना है अपनी एफसाइड का नाम यूजर नेम आप लोगों ने क्या इस तरीके से क्लिक कर देंगे तो आपके सामने यह ईक और स्क्रीन इस तरीके से होगी इस स्क्रीन में क्या करना है तुसरा के क्या हुँद्यान हुआ। उमीद है जो भी कॉपी किया वा उसको पेस्ट कर दीगा या फिर आप जो है वो टाइप भी कर सकते मगर टाइप करने में एरर आ सकता है तो इसलिए कॉपी पेस्ट कर ले तो ज्यादा अच्छा है यूजर नेम साइट टाइटल क्या रखेंगे अपनी एफसाइट का नाम य ज्याद रखना है जो आपको अपनी एफसाइट के लॉगिं करने के लिए यूजर नेम चाहिए तो जो भी आप उपस्वर्ट करना चाहिए आप याद रेना चाहिए आप पने पास कर लिए अपने लिक लिगा ताके आप लोग के पास उसकी यूजर में आप लोगो को इस तो आपको यूज़ेशन देता है कि आपका पासवर्ट चोटा होगा तो वीक बोलता है तो उसको आप भले वह वीक भी हो तो मसला नहीं है आपकी मरजी है जैसा दिल चाहिए आप रख सकते हैं बस जो भी आप यूज़ेशन नेम और पासवर्ट रखें इसको आपने पास परिशानी ना हो बाद में इमेल यहार इमेल आपकी इमेल मंगता है तो आप अपनी इमेल लग सकते हैं बगर इमेल का कोई दरूरत नहीं है अबर चाहें तो रख लीगा इस असल में इमेल इसलिए होती है कि अभी आपकर वेबसाइट आप लोगों की जो है वो अगर आप आपके सामने यहां रखा था अपनी यहां रखाथ यूजरने और जो पासवर्ड आपनी टाले और अपनी वेबसाइट में लॉगिन करने के वाद आपके पास जो इसक्रीण शूओ होगी वो मैं आपको भी दिखा देता हूं कि किस तना की स्क्रीण आपके सामने शूओ की कि आपके ट्रेनर वाली ही कुल ले दाऊंगे जब भी आपने दुबारा लॉग इन करना उसकी अपनी अपसाइड का ना और उसके बाद लिखेंगे WP-admin WP-admin लिखेंगे तो आपको यह आपके अडमिन पैनल में ले जाएगा यहां पर मैं इसका यूजर नेम रखूंगा जो भी मेरा उसका यूजर नेम है हुआ है तिंगी है अग्षाइब लेदाऊं लोग लोस्त लाइब शिक्ष्टी खुलावाद हमने बैस इस्टी वन का जो फोल्डर है वो में खोल ले दाऊ अपने पास आपको दिखाने के लिए यह देखें आपके सामें इस तरीके से डैश्बोड की नजर आएगी जब आप सारा प्रोसेश पूरा कंप्लीट कर लेंगे तो यह तरीके आप लोग जो भी अपनी अपसाइट का नाम रखेंगा आपको यह शो रहाओ उपर और इसके लावाद जो डिटेल्स हैं और नीचे आपको क्या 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 चीज़ आपको मिलती ह है वर्टपेस के डेशबोड में वह आपको एक श्रॉट सा ओवर्विव आज दे देता हूं इसमें आप लोगों को सबसे पहले क्या मिलता है डेशबोड होम और उसके नीचे अपडेट की एक टैब नदर आ रहा है तो इस अपडेट के टैप को नीव अपडेट का आपको सबस्क्राइं की अपको यहां अपको यहां पर तके ललावा और लृगें जलते हैं तो आपके सामने एक POSTS का करना और करता हूं तो आपके सामने तो यहां से जो है आपनी वर्ट्रेस की पोस्ट कर सकते हैं एजली तो पोस्ट के अंदर आपको दिखा देता हूं क्या नदर आ रहा है आपके सामने अगर आप कोई निव पोस्ट एड करना चाते हैं तो इसके लिए आप क्या करेंगे अगर आपको एक और निव विंडो ओपिन कर देगा जहां से आप अपने पोस्ट का नाम रख सकते हैं चाहिए पोस्ट जो है वो आपके बिलॉक्स की शकल इक्तियार करते हैं जब भी आपनी अप्शाइट में डालते हैं इसके वाले से मैं थोड़ा सा शाहिद आपको बता भी चुका हूं कि पोस्ट क्या होते हैं और पेजि इसमें फर्क्यार पोस्ट होते हैं पोस्ट आपके जो है वह कॉंटेंट जो कराने की काम आते हैं कुशी वेक्साइट के अंदर अगर मैं आपको एक्जेंपल भी दूँँ मैंने भी एक्साइट खुली थी हम लोगों ने इसके अंदर ही आप लोगो ये शो हो रहा है यह क्टेोट का यह वीवाले से कि इस तरही से आप जो पोस्ट करते हैं जैसा रचींघ किके करते हैं जो हम अभी करेंगे इसका नाम मैंने रख दिया क्रेटिंग और सकते हैं और इमेजिज पोस्ट के अंदर आप इमेजिज और टैक्स वीडियो और जो है वो जो भी बुलिट आइकन्स होगा है या फिर कोई बटन वगयरा दालना चाहें तो वह आप इसमें डाल सकते हैं पोस्ट किस तरह के शो होता है इस तरह को दिखाया यह एक ब्लॉक पोस्ट है जो सबसे लास के अंदर शाहिद आपके सामने और नाम के साथ फॉलो का बटन और कुछ यह वह डीटेज दोर नदर आती है इस तरह के नीचे जो आपको टैक्स नदर आ रहे हैं यह लोकल लोकल वेब्साइट यह जो चीज़े नदर आ रही हैं यह पोस्ट के टैक्स के लाते ह आगर मैं आता हूं दुबारा पोस्ट और पोस्ट अईड्री और केटेकरी और नीचे आपको टैक्स नदर आ रहे हैं यहां से चौंग सकशन नदर आ रहे हैं यहां पर क्लिक करता हूं तो यह कमेंट सेक्शन उपन हो जाएगा यहां से आप बीजी सक्क्न जो भी आप नाम रखेंगे सबसे नाम रखने के बाद अगर तो कोई आप इमेज डालना चाहते हैं उसके अंदर और कुछ कर लेता हूं इतना मुझे चाहिए एक्जैम्पल का तोर पर मैं आपके लिए इतना अभी आईसी जो है वह पेस कर दूँगा अगर आप लिग सकते हैं तो यहां पर अच्छी चीज निया मैं अगर लिंक्स रठाना चाहता हूं तो मैं से क्लिक करूँगा और यहां से करने के बाद अब आपको आप लिंग कर सकते हैं तो आप लिंग कर सकते हैं लिंक से यहां और आपके सामने वहां से अपर आ गई है अगर आप खुछ से कोई एड़ करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे वह मैं आपको नीचे बता देता हूं यहां पर आएंगे देखें जैसे आप मैंने क्लिक किया क्लिक करने के बाद यह एक आपके सामने इस तरीके से एड़ बिलॉक का उप्शन शोरा प्लसक्राइकन नदर आ क्या क्या कर सकते हैं तो डिफ्रेंट के लिए आपको एक इमेज का विजट यहां से हम ले लेता हूं करें और अप खुछ यहां पर आगिया अप लोड़ इमेज करने के बाद यह एक रेंडम इमेजे मैं सब्सक्राइक हैं यह पर ने लिस्ट नहीं वह दाल सकते और विया बहुत सारे ऑप्षन मिलते हैं मैंना को जैसे बता है ब्राउड बोल करके आप लोग देख सकते हैं गैलरी कोई और दालना चाहें बटन को धालना चाहें तो बटन पे क्लिक कर दें इस तरीए बटन आजाएगा इसको कोई टैक्स लिख option आ रहा है किलिक करें यहां पर लिंक डाल दें वह जो भी आप लिंक डाले के वह उस लिंक पर ले जाएगा फर्स करें मैं यही लिंक उठा लेता हूं यह यहां पर लिखता हूं रीड मॉर लिखके इसको मैं लिंक करवा देता हूं इस पोस्ट से कंट्रॉल वी करके वह यूरल जो था वह नहीं डाल दिया अब लिंक कर दिया यह तो मैं आपको बटन एड़ करेंगा और क्या कि चीज़े करने के लिए होती हैं पोस्ट के अंदर वह चीज़ें आपको भी सब्सक्राइब और मया प्लिक्ट करने यहां पर आपको यह क्या नदर आ रही है विसिबिलिटी पब्लिक अगर आप अभी पब्लिक रखना चाहते हैं इस पोस्कों फॉस्त को वह यह से तरिके से नीचे आपको publish का बड़न भी नदर आ रहा है publish के बड़न पर किलिक करके यहांपर अगर आप immediate करना चाहते हैं इसको active तो आप immediate इसको ऐसी रहने दें अगर आप चाहते हैं कि कोई specific कोई खास specific date पर यह मेरा जो विलॉग है वो publish हो जाए तो उस date date को आप select कर सकते हैं उसके नदर आप timing भी दाल सकते हैं कि इतने वच्किक मिनट पर इम हो रहा हो यह पी अम हो रहा हो जो भी आप रखना चाहिए वाब हमसे select करके करके मंट select करके आप सब्सक् defilect करके आप उसको यहां से दाल सकते हैं और उस पर पॉस्ट पॉस्ट पब्लिश्ट होना है उससे पहले जीज़ी इसको काम करना चाहिए उसको कर लेता है कोई जाना है जब खुद बखुद पर पर पब्लिश जाता पॉस्ट यह इसके इसके इलावा टेंपलेट की कुछ ऑप्शन अगर आपके पास अगर कोई टेंपलेट को भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं इसी तरह से आपके सामने नीचे यूर्ल का उप्शन नजर आ रहा है रिव्यू अगर आप पैंडिंग में रखना चाहते हैं इसको तो पैंडिंग रिव्यू में चले जाएगा यह और और का नाम यह यह पोस्ट आपकी व्लोग तो यह है इसके अलावा यह जो विलॉंग करेगा यह आपकी उसके वालावर को सकता है वैबसाइट वैबसाइट अगर टियां में लिखावा भी हो नहोंने वैब रिलेटिट कॉंटेंट है यह सही है तो कि इसकी जो केटगरी आप बना सक्ते हैं वेबसाइट बना सकते हैं यह फिर इसके लावा जो भी ट्रेनिंग यह किसी बच्छे नहीं बो ल estásdraining तो ट्रेनिंग के बार्ण जो भी आप बना जब हम देखेंगे तो यह कैटेगरी आपके सामने शो हो रही है अगर मैं नियूस पर किलिक कर देता हूं तो यह नियूस की कैटेगरी में लिंक हो जाएगा आपका पोस्ट इसके लावा नीचे आपको टैग्स नजर आ रहे हूं जो कि मैंने आपको बताया था यह यह टैग आप सेलेक्ट कर लें और यह आपके पोस्ट पर शो हो जाएंगे और अगर अचा इसके बाद आपको नीचे फीचर इमेज का उप्शन नजर आ रहा है जो वेबसाइट यह जो बिलॉग था इस बिलॉग पर अगर हम जाते हैं दुबारा से यह तो डिरेक्ट बि इसको यहां पर हम कोई सलेक्ट कर लेते हैं फीचर इमेज एक जैम्पल को तौर पर मैं आपको यह वर्टप्रेस का लोगो मेरे पास रखा वाइशको मैं सलेक्ट कर लेता हूं लाल बट आप लोगोंने फीचर इमेज बड़ी रखनी है बहुत छोटी इमेज इससे लाइब लिए इसके बाद नीचे डिसकेशन का एक्टेम नदर आ रहा होगा उसके अंदर क्या क्या अगर आप कमेंट्स अलाव करना चाहते हैं यूजर्स को कोई आकर आकि आपकी ब्लॉग पोस्ट पर कमेंट करें तो आप इसको अलाव कर सकते हैं और अगर नहीं तो इसके रख दी हैं और इसको मैं उपपर आके पब्लिश के बटन पर क्लिक कर दूँगा अभी फिलाल मैं इसको फब्लिश कर रहा हूं आप लोग जो भी पब्लिश कर लीगा ताकि आप लोग प्रेक्टिस रिए तो यह ब्लॉग किस तरह से नदर आएगा वह आपके सामने अब यह कर रहा है यह ब्लॉग आपका इस तरह से होगा है हम लोग ने सबसे लगत रखा था ट्रीट लोग लोगल आपके सामने शौर है उसके लावा नीचे वाएग कि लोगल वर्ट्रेस वेबसाइट यह आक के सामने शौर रहा है जो जो लिंक्स ते वो सारे उड़के तो आगे के लेक्चर में हम देखेंगे किस तरीके से हम लोग करते हैं वर्टपेस की उपसाइड में और जो फीचर नहीं है वह भी यहां पर शो नहीं हुई इसका रीजन पता नहीं क्या है मैं देख लेता हूं दुबारा आपको बताता हूं पोस्त हम लोगों ने यह बनाई थी इसको मैं एड़िट कर लेता हूं दुबारा अच्छा पोस्त एड़िट करनी हो तो दुबारा ओल पोस्त में आगया यहां से एड़िट प्रेश में दाल सकते हैं कोई एड़िट व्यू आपको ऑप्शन मिलते हैं यहां पर यह साई है यहां पर जो है वो एक कि जो अबोके के लाम से करेंश करेंगे क्या इसको मैं आपको नाम से रख्ति और नजर आ रही है कि एक निव ऑक्रेट हो गई यह उसके अंदर आपको एड़िट कोई गड़िट और-स तरह यह प्शन मिलेंगे और डिसकिप्शन इसकी कुछ भी नहीं रखिए आप चाहें तो यहां से रख सकते हैं अभी सिलक्ट जो है वो इसका खुद क्रियेट होता जो भी आप कैटेगरी बनाएंगे आप लोगों नहीं रखना खुद क्रियेट होगा नाम रखके एड़ न्यू बड़न बे क्लिक कर दें अच्छा इस से लिंके इस कैटेगरी से कितने पोस्त जो है वो लिंक है वह आपके सामने इस जी अभी से लिंक नहीं हुआ तो इसके आपके शामने शोरह जीरो जैसी मैं एक भी बोडिक करूँ तो यहां पर वह बन जाएगा देखेंगे आगे जब आप मैं आपको बताऊंगा तो वेबसाइट का जो आगर आप देखें मैं आपको वेबसाइट दिखाऊंगे तो लोगों के साथ जो यह मेन्यू नजर आ रहा होता है यह पेजी नजर आ रहे होते हैं कि पेजी जो है ना इन सब पेजी को मिलके मेन्यू बनता है क्लेक्शन आफ पेजी को मेन्यू कहते हैं जो के वेबसाइट के जातन मोसली टॉप बार में नजर आता है यह जो नजर आ रहा है आपको इसको कहते हैं मेन्यू तो यह मेन्यू होता इसमें भी आप अपनी बताना चाहरा था कि इसमें भी आप अपनी केटेगरी को शो करा सकत वह भी मैं आपको बता जाओं यहां से आप मैंने जो के टेगरीज वाहां रखी पोस्ट के अंदर वह आपको कहां शोओंगी यहां पर आपको करें और आपके सामने देखें News Training के नाम से एक टेगरी आ दिए अब मैं चाहता हूं कि निज और ट्रेनिंग जो हो मेरे मेनियू में शो होँ तो मैं देखें यहां पर आ गई है यहां पर शो हो रही हैं यह करने के बाद मैं क्या करता हूं अच्छा यह आप तोड़ा स तो इसलिए मैं आपको बताने के लिए यहां पर आया हूं बट यह सारी चीज़ हम लोग फर्दर आगे देखेंगे दुबारा से मैं आपको मेन्यू को बता दूंगा कोई ऐसी परिशान होने वाली बात नहीं है अब जो मेन्यू में हमने एड किये हैं दो कैटेगरी वह कैसे देख लेते हैं विजिट करता हूं एफसाइट को विजिट करने के बाद होम अबाउट अस एजेंट यहां पर देखें न्यूज दो तीन दफा आ गिया यह तीनों ही कैटेगरी हैं एक को रिमूफ कर देता हूं ताकि प्रॉब्लम ना हो सेव कर लेते हैं दुबारा सेव क सब्सक्राइब करता हूं तो यह आपको अंदर यह आपके सामने शोर हैं जो हमने लखा था जो हमने फीचर इमेज रखी थी वह भी आहांबर आपको वह रही है इस तरीके से इसे किलिक करें तो यह आपको अंदर करने के बाद आप लोगों की कुछी तक पहुंचने के बाद जो मैंने पोस्ट की कुछ चीदे बताई हैं आप लोगों से हो सकें तो जितनी ही पॉसिवल आप लोग कर लीगा करने के पाद आप लोगों ने इसका एक स्कीनिशॉट लेना है इसकी जो है वह स्निपिंग टूल आपके पास होता है यहां पर सर्च बार में लिखे है एस एन आप लोगों करनी है हो कि आप लोग आप लोगों चीज़ समझ में आए होंगी नेक्स्ट जो है वो क्लास में हम लोग आगे फर्दर चीज़ देखेंगे तो जब तक के लिए आप लोग अपना खयाल लगए